दिन प्रतिदिन मॉब लिंचिंग के मामलों में बढ़ोतरी होती जा रही है, जो बहुत ही चिंता का विषय बना हुआ है, क्योंकि देखने में आ रहा है कि कुछ लोग किसी की भी इतनी बुरी तरह से पिटाई कर देते हैं कि वह या तो गंभीर रूप से घायल हो जाता है या उसकी मौत हो जाती है। यहाँ सबसे बड़ा सवाल यह खड़ा हो रहा है कि इस तरह की घटनाओं पर क्यों नहीं अंकुश लग पा रहा, क्यों नहीं पुलिस प्रशासन ऐसे लोगों पर सख्त कार्यवाही कर पा रहा है। आलम यह है कि मॉब लिंचिंग जैसी घटनाओं में लगातार वृद्धि हो रही है। फिलहाल किसी के पास इसका कोई जवाब नहीं है। राजधानी दिल्ली से लगे हरियाणा के गुरुग्राम में एक ऐसी वारदात सामने आई है जिसने कानून व्यवस्था पर सवालिया निशान उठा दिया। इस घटना ने साल 2015 में हुई दादरी मॉब लिंचिंग की याद दिला दी। यहाँ गाय का मांस ले जाने के शक में एक पिकअप ड्राइवर को हथौड़े और लाठियों से बुरी तरह से पीटा गया। गोरक्षकों ने ड्राइवर को उसी पिकअप में बांधकर घसीटा भी। ये सब जब हो रहा था तब भीड़ के साथ पुलिस भी वहां पर तमाशा देख रही थी। घटना का यह वीडियो वायरल हो गया है, जिसके बाद पुलिस ने अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। जानकारी है कि पुलिस ने एक को गिरफ्तार भी किया है। पहले आप भी देखिए यह वीडियो। वीडियो में आपने देखा कि लुकमान को पुलिस की मौजूदगी में लोग बुरी तरह से पीट रहे हैं। लुकमान ने बताया कि वह सुबह 9 बजे सेक्टर 4-5 चौक में पहुंचा था। उसकी पिकअप वैन में भैंस का मांस लदा हुआ था। इसी दौरान 5 दोपहिया वाहनों से कुछ युवक आए। उन्होंने पिकअप को रुकवाया और लुकमान को गाड़ी से बाहर खींच लिया। उसके बाद उसे बुरी तरह से पीटा गया। लुकमान जब अधमरा हो गया तो गोरक्षक उसे पिकअप में बांधकर बादशाहपुर गांव ले गए और वहां भी उसके साथ मारपीट की गई। लुकमान ने पुलिस को बताया कि वे करीब 8 से 10 लोग रहे होंगे।
लुकमान ने बताया कि उन्होंने मेरी और चिल्लाकर गाड़ी रुकवाई। मैं अपनी सेफ्टी के लिए गाड़ी दौड़ाने लगा। मैंने सदर बाजार में अपनी गाड़ी रोकी और उन लोगों ने मुझे खींचकर बाहर निकाला। गोमांस ले जाने का आरोप लगाते हुए उन्होंने उसे हथौड़े से बेरहमी से पीटा। हालांकि अगर कानून की दृष्टि से बात की जाए तो सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को मॉब लिंचिंग की बढ़ती घटनाओं से निपटने के लिए निरोधक, दंडात्मक और उपचारात्मक उपाय करने का निर्देश दिए हुए हैं। इसे लागू करने के लिए शीर्ष अदालत ने इन तीन बिंदुओं के तहत निर्देश जारी किए हैं। हालांकि यहां प्रासंगिक प्रश्न यह है कि क्या हिंसा करने वाली भीड़ को वास्तव में रोका जा सकता है? जिस याचिका की सुनवाई करते हुए अदालत ने निर्देश दिया है, उन याचिकाओं में न्यायालय के दायरे की सीमा यह है कि इन याचिकाओं में केवल गोरक्षकों द्वारा ही की जाने वाली हत्याओं की चर्चा है। हाल ही में बच्चे की चोरी वाली अफवाहों के चलते हुई मॉब लिंचिंग की घटनाओं को इसमें शामिल नहीं किया गया। यह सीमा न्यायालय के आदेश के बाद स्पष्ट हो जाती है, लेकिन फिर भी इस तरह की घटनाओं में वृद्धि होना बेहद ही चिंता का विषय है। साइबर सिटी गुरुग्राम में मॉब लिंचिंग में विचलित कर देने वाला यह वीडियो सामने आया है, जिसमें आधा दर्जन गोरक्षक पिकअप ड्राइवर लुकमान को हथौड़े से पीटते नजर आ रहे हैं। ड्राइवर लुकमान चीखता रहा, चिल्लाता रहा, लेकिन गोरक्षकों के भेष में इन बदमाशों ने लुकमान की एक ना सुनी और मौके पर मौजूद पुलिसकर्मियों के सामने ही बेरहमी से पीटते रहे। वायरल वीडियो सदर बाजार इलाके की मस्जिद के पास मीट मार्केट का है, जहां मेवात घासेड़ा का रहने वाला पिकअप ड्राइवर लुकमान हर रोज की तरह भैंस का मांस लेकर मीट मार्केट में पहुंचा था, लेकिन बादशाहपुर इलाके से बाइक सवार बदमाशों ने उसको जबरन रोकने की कोशिश की। एक तरफ जहां यह वायरल वीडियो विचलित कर रहा है, तो वहीं इंसानियत को भी शर्मसार कर रहा है कि कैसे बिना सटीक जानकारी के धर्म के ठेकेदार बने गोरक्षकों के भेष में यह बदमाश कैसे बेखौफ हो वारदात को अंजाम देने में लगे हैं। हालांकि अगर कानून की माने तो ऐसी घटना जहां मॉब लिंचिंग होती है, वहां देर किए बिना एफआईआर दर्ज होनी चाहिए। एसएचओ को फिर इस एफआईआर के बारे में एनपीओ को सूचित करना होगा। एनपीओ को यह सुनिश्चित करना होगा कि पीड़ितों के परिवार के सदस्यों का किस तरह से और उत्पीड़न ना हो। इसके बाद एनपीओ व्यक्तिगत रूप से जांच की निगरानी करेगा और यह सुनिश्चित करेगा कि आरोप पत्र समय पर दायर किया जाए। खैर कुछ भी हो, अब देखना होगा कि मॉब लिंचिंग की घटनाएं रुकेंगी या इसी तरह से बढ़ती रहेंगी। ऐसे ही खबरें देखने के लिए बने रहिएगा हमारे साथ Samachar Express पर। धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।
धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.